Hi and good morning students. आज हम देखेंगे हिंदी पोएम नंबर सिक्स गिरिधर नागर, जिसको लिखा है संत मीराबाई ने। संत मीराबाई के बारे में तुम लोगों को सबको पता होगा। संत मीराबाई जो आधुनिक युग की संत थी, इन्होंने श्री कृष्ण के, श्री कृष्ण से वो प्यार करती थी। श्री कृष्ण उनके आराध्य दैवत थे, श्री कृष्ण उनके लिए सब कुछ थे। श्री कृष्ण की स्टैचू के साथ उन्होंने शादी की थी। इनकी शादी तय हुई थी, लेकिन उन्होंने वो शादी को मना कर दिया और श्री कृष्ण को ही अपना सर्वस्व माना है। तो इनकी जो भी मीराबाई के सभी पद है उनके आराध्य के प्रति, आराध्य मतलब श्री कृष्ण, आराध्य के प्रति ही समर्पित है। उन्होंने क्या किया, श्री कृष्ण का वो सब कुछ माना था। तो उन्होंने जो भी कविताएं लिखी, जो भी कविता लिखी, वो कविताओं में तुम्हें जो भी पद उसने लिखे उस पद में तुम्हें श्री कृष्ण ही नज़र आएंगे। कभी श्री कृष्ण के मिलन की, कभी उनको पुकार, ऐसे मिलने की उत्सुकता, इसके बारे में उन्होंने लिखा है। दोनों पदों का मुख्य स्वर भगवत प्रेमी है। भगवत प्रेम मतलब क्या, भगवान के प्रति जो आ, हमारे हमारी प्रार्थना होती है या फिर हमारा जो लगाव होता है, जो भक्ति होती है, उस भक्ति के भक्ति उसे हम लोग क्या कहते हैं, भागवत प्रेम। प्रस्तुत पदों में आपकी उत्सुकता, मिलन, आशा, प्रतीक्षा के भाव सभी अनुपम है। इसमें देखेंगे हम कि उत्सुकता, मिलन, आशा, प्रतीक्षा, ये भाव इनके दिखाई देते हैं। संत मीराबाई, देखते हैं संत मीराबाई क्या कहती है। गिरिधर नागर, पहले इसमें उन्होंने श्री कृष्ण के बारे, श्री कृष्ण का वर्णन किया है। उन्होंने क्या कहा, मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों न कोई। क्या कहा उनका कि उनके कौन है, गिरिधर गोपाल जो है, गिरिधर गोपाल मतलब श्री कृष्ण ही उनके लिए सब कुछ है। इसके अलावा किसी के बारे में वो सोच नहीं सकती या फिर किसी के बारे में सोचती ही नहीं है। मेरे तो गिरिधर गोपाल, गिरिधर, गिरिधर मतलब क्या, श्री कृष्ण का एक नाम है। गिरिधर नाम कैसे हुआ, क्योंकि उन्होंने पर्वत को अपने उंगली पर उठाया था। याद है तुमने अगर महाभारत देखा होगा या फिर कृष्ण की, कृष्ण के ऊपर अगर तुमने कुछ प्रोग्राम देखे होंगे या फिर कुछ पढ़ा होगा तो तुम्हें पता होगा कि श्री कृष्ण ने गिरी के, गिरी को, गिरी मतलब पहाड़, पहाड़ को अपनी उंगली के ऊपर उठाया था, इसलिए उनको गिरिधर कहा जाए। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मेरे तो गिरिधर गोपाल, गिरिधर गोपाल मतलब क्या, जिन्होंने गिरी को, पहाड़ को अपने उंगली पर धरा था, वो जो है वही मेरे लिए सब कुछ है, उनके अलावा दूसरा न कोई, उनके अलावा मेरा कोई नहीं है। जाके सिर मोर मुकुट मेरे पति सोई। उसने कि जिनके सर के ऊपर, जिनके सर के ऊपर मोर, मोर मतलब पीकॉक, पीकॉक, पीकॉक का फेदर लगा हुआ है, जिनके मुकुट में मोर का पंख लगा हुआ है, वही मेरे पति है। <coughs> मुकुट शोभित है वही मेरे पति है, जिनके मस्तक पर मोर का मुकुट शोभित है वही मेरे पति है। छाड़ी दई कुल की कानी कहा करे कोई। फिर उन्होंने कहा कि चाहे कोई मुझे कुछ भी कहे, उनके लिए मैंने कुल की मर्यादा छोड़ दी है। छाड़ी दई कुल की कानी मतलब मर्यादा, छाड़ी दई कुल की कानी मतलब क्या, कुल की मर्यादा जो है, मर्यादा को मैंने तोड़ दिया है। कहा करे कोई, कोई कुछ भी कहे मुझे उनसे कुछ भी लेना देना नहीं है। बिना सोचे समझे मैंने क्या किया, कुल की मर्यादा है, कुल की मर्यादा को मैंने छोड़ दिया है।
चाहे कोई मुझे कुछ भी कहे। संतन ढीग ढीग बैठी, ढीग बैठी बैठी लोक लाज खोई। मैं संतों के साथ में बैठ गई, संतों के साथ बैठ बैठ कर मैं लोक लाज त्याग दिए। मतलब लोग क्या कहेंगे, लोग ऐसे करेंगे, हम लोग बोलते हैं ना कुछ करने जाएंगे तो लोग ये कहेंगे, वो लोग, लोग ऐसे करेंगे, समाज ऐसे कहेगा, वैसे कहेगा। समाज को या लोगों को किसी को कुछ लेने देने नहीं पड़े। कुछ दोन, कुछ दिनों तक लोग क्या करते हैं, बातें करते हैं, बाद में उसको भूल जाते हैं। समझ में ना। वैसे ही उन्होंने कहा कि संतन ढीक बैठी बैठी, मैं संतों के, संतों के साथ में बैठ गई थी। लोग लाज, क्योंकि भजन कीर्तन करना उस समय कैसे जेंट्स थे ना, उनको ही शोभा वो ही ज़्यादा करते थे, औरतों को ये अलाउ नहीं था। तो संत मीरा ऐसे संतों के साथ में जाकर बैठ गई और उसने अपनी लोक लाज सब खो दी। मतलब क्या, लोगों की लाज शर्म जी, लोगों को लाज शर्म उसने छोड़ दी। मतलब लोग क्या कहेंगे उसके बारे में उसने कभी सोचा ही नहीं। असुअंजल सिंची सिंची प्रेम बेली बोई, उन्हें कहा कि आँखों से लोक लाज, सॉरी, मैंने अपने प्रेम रूपी बेल को, प्रेम रूपी बेल मतलब क्या कि उनके मन, उनके प्रति, श्री कृष्ण के प्रति उनके मन में जो प्यार बढ़ रहा था, ओके, जैसे हम लोग क्रीपर्स होते हैं ना, क्रीपर्स को हम लोग क्या कहते हैं, पानी डालते हैं और वो बढ़ती है, वैसे ही <coughs> एक बेल, एक क्रीपर जो है उनके मन में, प्रेम रूपी क्रीपर उनके मन में फैल गई थी। असुवन जल सिंची सिंची प्रेम बेली बोई, आंसू से जो पानी निकला था उस पानी को सींच सींच कर मैंने क्या किया है, प्रेम की ये जो बेला है या जो क्रीपर उसको मैंने क्या किया, बो दिया। बो दिया मतलब लगाया, ओके, ज़मीन में लगाया है। अब तो बेल फैल गई आनंद भला फल होई, और ये जो है ये बेल अभी बहुत बड़ी फैल गई है। ओके, प्रेम बेल फैल गई है और इसमें आनंद रूपी फल लगने लगा, मतलब कि मैं बहुत खुश हूँ उनसे प्यार करके, ओके, श्री कृष्ण से प्यार करके या फिर उनके प्यार की बेला मन में लगा के मैं बहुत ही खुश हूँ, आनंद फल होई। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, माखन जब काढ़ी लियो लियो छाछ पिए कोई। देखो फिर उसने क्या किया है कि मैंने दूध जमाने के पात्र में दही जमाया है। दूध जमाने का जो पात्र था उसमें दही जमाया है, प्रेम रूपी दही मैंने जमाया है। मतनी से बड़े प्रेम से, मतनी, मतनी मतलब क्या कि जिसमें दही जमाते उस बर्तन को मतनी कहते हैं। तो उसने कहा कि मैंने दूध से ये जो दही है, दही जमाया है, ओके, और जो मतनी जो है मतलब जिसमें दही रखते उसमें से मैंने क्या किया कि दही दही है, दही ऊपर निकाल लिया है और दही निकालने के बाद छाछ बचता है, तो छाछ कोई भी पिए उससे मुझे कुछ लेना देना नहीं है। मतलब क्या कि प्रेम जो है, प्रेम मेन जो प्रेम है वो प्रेम मैंने क्या किया उनका पा लिया है। बाकी लोग उनके प्रेम से क्या करते हैं मुझे उसको कुछ लेना देना नहीं है। इसलिए कहा कि दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, माखन जब काढ़ी लियो छाछ पिए कोई। मतलब प्रेम रूपी माखन है वो तो मैंने सब निकाल लिया है, मतलब मुझे जो प्यार चाहिए वो प्यार मैंने ले लिया है। बाकी अभी जो उसे कोई लोग कुछ भी कहे, जैसे ना मेन दही होता है, दही निकालने के बाद जो छाछ बचता है ना, तो छाछ तो बहुत सस्ते में जाता है ना, दही जितना महंगा है उतना छाछ महंगा जाता नहीं है। भगत देखी राजी हुई जगत देखी रोई।
दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोहि, भगत देखी राजी हुई। मतलब जब आ, लोगों के मन में श्री कृष्ण के प्रति मैंने भक्ति देखी कि लोग उनसे भक्ति करे तो मैं खुश हो गई, के देखकर प्रसन्न होती हूँ, लेकिन संसार का व्यवहार देख हुई, जगत देखे संसार का जो व्यवहार है, लोगों को जब मैंने देखा, लोगों को व्यवहार को देखा तो मैं रोई, क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको दूसरों का सुख जो है सुख देखा नहीं जाता। ओके, तो इसलिए उन्होंने क्या कहा कि कृष्ण भक्तों को देखकर, जो भी कृष्ण भक्त होते हैं, कृष्ण भक्तों को देखकर मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। भगत देखी राजी हुई, मतलब क्या, कृष्ण कृष्ण जो है, कृष्ण भगवान के उनके भक्तों को देखकर मैं राजी मतलब प्रसन्न हो जाती हूँ। लेकिन दुनिया का जो व्यवहार है, जैसे दुनिया ना बोल लगाती है, टोंट मारती है, ताने देती है, तो ये जो दुनिया है, दुनिया का व्यवहार देखकर और रोई, उसके मन में गुस्सा आता है। दासी मीरा लाल गिरिधर तारो अब मोही, तो उस तरह से उसने कहा कि मीरा तो आपकी दासी है, उसे संसार में भवसागर से तार लो। ओके, गिरधर, उसने कहा कि दासी मीरा लाल गिरिधर, गिरिधर मतलब श्री कृष्ण को, लास्ट लाइन में वो श्री कृष्ण से क्या कहते हैं कि मैं तो तुम्हारे दासी हूँ, तुम्हारे चरणों की दासी हूँ, और इसलिए मेरा पालन करना, मुझे तारना तुम्हारा काम है, अब तुम ही मुझे तार सकते हो। इस तरह से श्री कृष्ण के प्रति जो भक्ति या फिर जो प्यार है उसके बारे में उन्होंने इसमें बताया है। दूसरे इसमें देखो उन्होंने क्या कहा है, हरि बिन कुन गति मेरी, तुम मेरे प्रतिपालक कहियो, मैं रावरी चेरी। उन्होंने कहा हरि बिन कुन गति मेरी, मतलब अगर मेरे जीवन में हरि मतलब श्री कृष्ण नहीं है तो मेरा जीवन कुछ भी काम का नहीं है, मेरे जीवन में गति नहीं है, गति नहीं मतलब मेरा जीवन आगे चल ही नहीं सकता। तो श्री कृष्ण के बिना मेरा जीवन क्या है, अनसुना है या फिर वो आगे नहीं चल सकता। आपके बिना मेरा कौन है? उन्होंने कहा कि तुम्हारे बिना मेरा कौन है। श्री कृष्ण से प्रार्थना करें कि तुम्हारे बिना इस जीवन में मेरा कौन है। तुम मेरे प्रतिपालक कहिए, मैं रावरी चेरी। तुम मेरे प्रतिपाल, प्रतिपाल मतलब क्या, पालने वाला, तुम मेरे प्रतिपालक हो, आपके सिवा मेरा कोई ठिकाना नहीं है, आप ही मेरा पालन करने वाले हो। और तुम्हारे बिना मैं रावरी चेरी, रावरी चेरी मतलब क्या, मैं तुम्हारी दासी हूँ। ओके, रावरी चेरी मतलब क्या, दासी। उन्होंने कहा कि तुम ही मेरे प्रतिपालक हो और मैं तुम्हारी दासी हूँ, तो तुम्हें छोड़कर या फिर तुम्हारे अलावा मेरा इस दुनिया में है कौन। आदि अंत निज नाव तेरो हिमाय फेरी। क्या कहा उन्होंने, मैं दिन रात हर समय आपका ही नाम जपती हूँ। आदि अंत निज नाव तेरो हिमाय फेरी, मतलब क्या, मैं तुम्हारे नाम की नैया घुमा दी हूँ, तुम्हारे नाम का ही जप करती हूँ, मैं बार बार आपको पुकारती हूँ। बेर बेर पुकार कहूँ आरती है तेरी, मैं बार बार आपकी आरती करती हूँ और आरती में मैं आपका ही नाम पुकारती हूँ। कौन कर रही है? मीराबाई। किसे करे? श्री कृष्ण से। क्योंकि मेरे आदि अंत मतलब मेरी शुरुआत और अंत, दिन रात हर दिन मैं आपका ही नाम जपती रहती हूँ। ओके, उसके साथ साथ उन्होंने कहा मैं बार बार आपकी आरती करके आपको पुकारती रहती हूँ। यह संसार विकार सागर बीच घेरी, नाव फाटे प्रभु पाल बांधो बूढ़त है बेरी। देखो उन्होंने क्या कहा है, यह यह संसार बेकार सागर बीच में भरा, मतलब ये जो संसार है संसार बेकारों से भरा हुआ है। ये संसार जो है संसार क्या है, बेकारों से, विभिन्न प्रकार के दोषों और विकारों से भरा हुआ है। बहुत सारे दोष है इन संसार में, बहुत सारे विकार है लोगों के व्यवहार में। तो इसी संसार के बीच में मैं घिरी हुई हूँ, मतलब क्या चारों तरफ ऐसे लोग मेरे बिखरे हुए हैं और इनके बीच में मैं घिर रही हूँ, जैसे समुंदर में कोई नाव घिरती है वैसे। नाव फाटे प्रभु पाल बांधो बूढ़त है बेरी। तो उसने कहा कि जैसे समुंदर में नाव फटती है, नाव फटती है तो पानी भर जाता है, पानी भरने के वजह से क्या होता है, नाव पानी में डूब जाती है। तो उन्होंने कहा कि ये भी क्या है, ऐसे लोगों से भरा हुआ एक समुंदर है और इस समुद्र में मेरी नाव जो है, मेरी नाव टूटने वाली है, मेरी नाव जो है टूटने वाली है। पाल बांधो, पाल मतलब क्या कि एक लकड़ी का टुकड़ा, पाल बांधो बूढ़त है बेरी। तो इससे मुझे आप क्या करो, इसके बीच में गिरो, इस संसार रूपी सागर से मेरी नाव टूट रही है, आप शीघ्र इस नाव का पाल बांधो। पाल मतलब जैसे कि जिस तरह जिस जगह पे नाव टूटे वहाँ पे लकड़ी का एक फली लेके उसका टुकड़ा बांध देना, मतलब नाव पाल, नाव बांधना। तो इस तरह से उसने कहा कि पाल बांधो क्योंकि मेरी जो नैया है, नैया इसमें डूब रही है। समझ में मैंने क्या कहा कि यह संसार विकार सागर बीच में घेरी, मतलब उन्होंने कहा कि ये जो संसार है ये संसार बुरे तरीके के लोगों से भरा हुआ है और इनके बीच में मैं फंसी हुई हूँ, तो मेरी नाव जो है नाव टूट रही है, मतलब मैं भी इनके बीच में डूब जाऊंगी, इसलिए अब आकर मुझे तार दो, ऐसे उन्होंने कहा है। बिरहनी पिव की वाट जोवे राखल तेरी, दासी मीरा राम रटत है, मैं शरण हूँ तेरी। फिर उन्होंने कहा कि हे प्रियतम, आपकी यह विरहिणी निरंतर आपकी बाट जो होती है, बाट जो होती है मतलब इंतजार करती है। बिरहनी पिव की, पिव की मतलब प्रिय की, मैं आपकी क्या हूँ, बिरहनी हूँ, मतलब जो विरह सहन करती हूँ, आपका विरह मैं सहन करने वाली कर रही हूँ। बाट जो है राकृति मतलब तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ, आपका आगमन, आपके आगमन की प्रतीक्षा कर रही हूँ। क्या कहा उसने, बिरहनी पिवय वाट जवे राखुल नेरी, मतलब मैं आपका इंतजार कर रही हूँ, आपकी प्रतीक्षा कर रही हूँ। दासी मीरा राम रटत है, मैं शरण हूँ तेरी। फिर उन्होंने कहा कि आपकी यह दासी मीरा आपका स्मरण कर रही है, आपके शरण में आई है। के लास्ट लाइन में उन्होंने क्या कहा कि मैं आपकी दासी हूँ और मैं आपके दासी हूँ, आपका इंतज़ार कर रही हूँ और आपके शरण में आई हूँ, आप ही मुझे तार दो। तीसरे में देखो उन्होंने क्या किया है, फागुन के दिन चार होरी खेल मनारे।
उसने कहा कि फागुन, फागुन मतलब फाल्गुन, फाल्गुन मतलब मार्च, मार्च के, मार्च में होली का त्यौहार होता है, सबको पता है, वसंत पंचमी होली का त्यौहार। तो ये जो होली का त्यौहार होता है, इस होली का त्यौहार फागुन महीने में आता है। जैसे, अम, twelve months of India, Indian solar के हिसाब से वो फागुन का महीना होता है। तो फागुन के चार दिन होते हैं, चार के दिन होली होती है, तो होली को तुमने क्या करना है, मनाना चाहिए। फागुन के दिन चार होरी खेल मना रहे, होली को खेल खेल कर मनाना चाहिए। बीन करताल पखवाज बाजे अपाहित झनकार रे, अनहद ही की झनकार है। उसने कहा कि बिन करताल मतलब उसमें होली सेलिब्रेट करने के लिए, नाचने गाने के लिए तुम्हें करताल मतलब ये इंस्ट्रूमेंट है, करताल है, पखवाज है, बाजे है, तो ये सब इनकी ज़रूरत नहीं है। मन की जो झनकार होती है, ओके, तो मन की जो झनकार होती है, झन-, झनकार के ताल पर भी तुम नाच सकते हो। बिन करताल पखवाज बाजे अनहित की, अनहित की झनकार रे, मतलब ये जो त्यौहार, त्यौहार मनाने के लिए बाजे की ज़रूरत नहीं है, ना ही करताल ना ही पखवाज की ज़रूरत है। मन की जो झनकार है, मन के झनकार से भी हम क्या सक-, क्या सकते हैं, नाच सकते हैं। उत्सव नाच आदि का आयोजन होता है। बिना सुर राग छतीसु गावे रोम रोम कनकार, बिना सुर, बिना सुर के स्वर और राग के अनेक रागों का आलाप करता रहता है। मेरा रोम रोम भगवान के प्रेम के रंग में डूबा रहता है। क्या कहा उन्होंने कि बिना सुर राग छतीसु गाओ रोम रोम जनकार, मतलब इसमें क्या होता है, सुर राग होते नहीं। जैसे होली हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो होली सेलिब्रेट करते समय किसी सुर में या किसी राग में गाने गाने की ज़रूरत नहीं है, कैसे भी गाने गा के हम लोग होली को, होली जो है होली एंजॉय करते हैं। इस तरह से उन्होंने कहा कि स्वर और राग के अनेक रागों का आलाप करता रहता है। मेरा रोम रोम भगवान श्री कृष्ण, सील शंखों की केसर घोली प्रेम प्रीत पिचकारी, सॉरी गावे रोम रोम रनकार रे। उसने कि मेरा जो रोम रोम है, मेरा रोम रोम भगवान श्री कृष्ण को याद करता रहता है, उनको ही पुकारता रहता है, डूबा रहता है। मैंने अपने प्रिय से होली खेलने के लिए शील और संतोष रूपी केसर का रंग, शील संतोख की केसर घोली प्रेम प्रीत पिचकारी रे। उसने कहा कि मैं किसके साथ खेलती हूँ होली, मेरे जो प्रियतम है, मेरे प्रियतम है, उनके साथ में मैं पिच होली खेलती हूँ। तो उसने क्या कहा कि होली खेलते समय ये जो रंग है, इस रंग में उसने शील संतोष, शील मतलब शील मतलब कैरेक्टर, संतोष मतलब सेटिस्फेक्शन, संतोष, और शील और संतोष की केसर उसने अपने प्रेम में घोली है, अपने रंग में घोली है, और उसकी पिचकारी से वो अपने प्रियतम मतलब श्री कृष्ण से होली खेल रही है। उड़त गुलाल लाल भयो अंबर बसत बरसत रंग अपार रे। और ये जो होली के दिन में जो लोग गुलाल उड़ा रहे, आसमान में गुलाल उड़ा रहे, तो आसमान में जो उड़ता हुआ गुलाल है, वो उड़ता हुआ गुलाल देखकर ऐसे लगता है कि मानो आसमान से अंबर बरसत रंग अपार रे, मतलब ऐसे लगता है कि आसमान से ये रंग है, ये जो कलर है, ये कलर नीचे क्या करे, बरस रहा है।
उड़त गुलाल लाल भयो, अंबर बरसत रंग अपार रे। ये जो गुलाल उड़ा रहे हैं, अंबर में जो गुलाल उड़ा रहे हैं, वो गुलाल देखने के बाद ऐसे लगता है कि मानो आसमान से कलर की बौछार हो रही है। घटके पट सब खोल दिए हैं, लोक लाज सब डार रे। उसने कहा कि अब मुझे लोक लज्जा का कोई डर नहीं है, इसलिए मैंने हृदय रूपी दरवाजे घटके पट सब खोल दिए हैं, लोक लाज सब डार। उसने कि मुझे लोगों से जब उसने मीरा ने जब अपनी उनकी जो शादी थी तो शादी को नकार करके उन्होंने जब श्री कृष्ण के प्रति ही अपना प्यार बताया था, तब उन्होंने लोक लाज छोड़ दी छोड़ दी थी। लोगों को लोगों से डरना, लोग लो, लोगों से शर्म करना, ये सब उसने छोड़ दिया था। और इसलिए उसने कहा कि जब मैंने लोक लाज छोड़ दी है तो उसने दिल के सारे दरवाजे अपने श्री कृष्ण के प्यार के लिए खोल दिए। घटके पट सब खोल दिए हैं, लोक लाज सब डार रे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर चरण कवल बलिहार रे। ओके, फिर उसने क्या कहा कि मीरा जो है, मीरा के प्रभु को ने गिरिधर नागर, गिरिधर नागर मतलब गिरिधर मतलब मैंने पहले ही तुम्हें कहा, गिरिधर मतलब पर्वत को अपने उंगली पर उठाने वाला, जिसने अपने उंगली पर पर्वत उठाया था वो गिरिधर नागर जो है वो कौन है? केवल श्री कृष्ण ही है, भगवान श्री कृष्ण ही है। इसलिए उनके चरणों में, कमल चरणों में चरण कवल बलिहारे, उसने कहा कि उनके चरणों में वही मेरे सब कुछ है, इसलिए उनके चरणों में मैंने अपना जीवन न्यौछावर कर दिया है। मीरा के प्रभु गिरधर नागर चरण कवल बलि हारे। ओके, श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाया था, इसलिए उनको गिरिधर कहते थे। तो मीरा कहती कि वही गिरिधर मेरे लिए सब कुछ है और उनके चरणों में मैंने अपना जीवन जो है, अपना जीवन बलिहार रे, बलिहार मतलब न्यौछावर करना, अपना जीवन न्यौछावर कर दिया है। ऐसे संत मीरा ने उनके मन में भगवान के प्रति दो जो आस्था, जो प्यार, जो उत्सुकता है, जो मिलन है, जो प्रतीक्षा है, उसके भाव जो है वो भाव इस कविता के इस इन पदों के सहारे या इन पदों के थ्रू हमें यहाँ पे बताने की कोशिश की है। Thank you.